Hi friends, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। आज मैं लाई हूं साबूदाना की एकदम नई रेसिपी। फ्रेंड्स, साबूदाना की तो बहुत सारी रेसिपी बनाई होंगी आपने, खाई होंगी, बट ये वाली रेसिपी आपने अभी तक नहीं ट्राई की होगी। बहुत ही हेल्दी है, तो व्रत में आप इसे एक बार खा लेंगे तो आपको पूरे दिन भूख नहीं लगेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं साबूदाना की एकदम यूनिक रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने लिया है करीब आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा है साबूदाना। देखिए, तो इस साबूदाना मैंने ये वाला लिया है, आप कोई सा भी ले सकते हैं, मोटा पतला जैसा भी हो सब चल जाएगा। तो देखिए, यहाँ पे मैंने साबूदाना लिया है, इसे हम बिना भिगोए ही बनाएंगे ये वाली रेसिपी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, पैन को गैस पे रख दिया है और अब हम इसमें करीब आधा कप मूंगफली ऐड करेंगे। तो इस रेसिपी को आज हम मूंगफली के साथ बनाएंगे, बहुत ही हेल्दी होगा और प्रोटीन से भरपूर ये हमारा नाश्ता है व्रत वाला। तो इसे हम रोस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑयल घी बिना कुछ ऐड किए हुए हमें इन्हें रोस्ट करना है कुछ मिनट के लिए। और जब ये हल्की सी रोस्ट हो जाएंगी तो हम यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे करीब आधा कप दाल मखाने। और मखाने को भी हम लो हीट पे रोस्ट कर लेंगे जब तक मखाने थोड़े से क्रंची नहीं हो जाते हैं। तो सबसे पहले हमें मूंगफली रोस्ट करनी है, उसके बाद हम मखाने इसमें ऐड करेंगे और दोनों चीज़ें थोड़ी सी रोस्ट हो जानी चाहिए। तो देखिए, अब मैंने इन्हें करीब दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट कर लिया है। अब हम सबसे लास्ट में इसमें आधा कप साबूदाना ऐड करेंगे। साबूदाना को आप सबसे लास्ट में ही ऐड करें क्योंकि साबूदाना नीचे हो जाएगा और ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। देखिए, तो इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तीनों चीज़ों को। और साबूदाना को यहाँ पे हम भिगो नहीं रहे हैं, इसलिए रोस्ट करना बहुत ज़रूरी है ताकि आगे वाला स्टेप हम आसानी से कर पाएँ। तो इसे हम रोस्ट कर लेंगे लो हीट पे करीब दो मिनट के लिए। और देखिए, दो मिनट हो चुके हैं, साबूदाना भी थोड़ा सा साइज में बड़ा हो गया है और मूंगफली और मखाने अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं। तो साबूदाना को रोस्ट करने का मतलब है कि अच्छे से पिस जाएंगे, वरना ये अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाते हैं। फ्रेंड्स, इस नाश्ते को आप साबूदाना भिगोए बिना भी बना सकते हैं। साबूदाना भिगोने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और कभी भी अगर आप साबूदाना भिगोना भूल गए हैं तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब हमारा ये सारी चीज़ें रोस्ट हो चुकी हैं, इन्हें हम एक बड़ी प्लेट में निकाल लेंगे और अब इन्हें हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ऐसी ही न्यू वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें। तो देखिए, अब ये ठंडा हो चुका है, तो अभी हम इसको ऐड करेंगे एक मिक्सी के जार में और जार एकदम सूखा होना चाहिए और ये सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो जाएं तभी आप इन्हें ग्राइंड करें। तो चलिए इन्हें ग्राइंड कर लेते हैं। तो इन्हें हमें कोसली ग्राइंड करना है, बहुत ज़्यादा इसका पाउडर नहीं बनाना है।
तो देखिए, इन्हें मैंने अच्छे से ग्राइंड किया है और इस तरह से इसका पाउडर बन गया है। ये कोसली ग्राइंड हुआ है, मैं आपको अभी दिखाती हूँ। तो इस तरह से इसका टेक्सचर होना चाहिए। देखिए, बहुत ज़्यादा फाइन तो नहीं हो पाता है, बट इस तरह से होना चाहिए। देखिए, इस तरह से इसका टेक्सचर होना चाहिए और अब ये रेडी है। तो इस तरह से इसका मिक्सचर होना चाहिए। तो अब देखते हैं आगे का प्रोसेस क्या है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो यहाँ पे मैंने तीन छोटा चम्मच दही इसमें ऐड किया है। तो दही खट्टा नहीं होना चाहिए और ये हमारा घर का दही है। तो अगर आप दही नहीं ऐड कर रहे हैं तो आप यहाँ पे नींबू का जूस भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब हम यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे व्रत वाला नमक, यानी कि सेंधा नमक। तो नमक को स्वाद के अनुसार ऐड करिएगा। और अब हम यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्चें। तो अगर आप हरी मिर्चें नहीं खाते हैं तो आप यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो जो भी मैं ऐड कर रही हूँ उनमें से जो भी आप नहीं खाते हैं उसे आप निकाल सकते हैं। अब हम यहाँ पे वन फोर टी स्पून भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड करेंगे। तो अगर आप जीरा नहीं खाते हैं व्रत में तो इसे आप हटा सकते हैं। अब हम यहाँ पे धनिया पत्ती ऐड करेंगे। धनिया पत्ती के साथ आप पुदीना भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसे और ही ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए आप इसमें सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर और शिमला मिर्च अगर आप व्रत में खाते हैं तो इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अगर आप इनमें सब्जियाँ ऐड कर रहे हैं तो बारीक काट के सब्जियाँ आप इसमें ऐड करें, फाइन चॉप होनी चाहिए। और यहाँ पे देखिए, ये मैंने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू इसमें ऐड किए हैं कद्दूकस करके। तो फ्रेंड्स, ये वाला वीडियो मेरा मिस हो गया है, सॉरी। तो यहाँ पे आप कद्दूकस करके आलू ऐड कीजिएगा, क्योंकि आलूओं को आपको मैश करके नहीं ऐड करना है, उनमें गुठलियाँ रह जाती हैं। तो आलूओं को कद्दूकस करके ही ऐड करें। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो अभी हम इसे इसी तरह से मिक्स कर देते हैं और पानी वगैरह कुछ भी अभी नहीं ऐड करेंगे हम। तो देखिए इस तरह से हमारा मिक्सचर हो गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और देखिए इस तरह से हमारा बैटर होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे मैं दो बड़ा चम्मच ऐड करूँगी सिंघाड़े का आटा जो व्रत में खाते हैं। तो आप यहाँ पे सिंघाड़े का आटा ऐड कर सकते हैं या फिर आप सामा के चावल का आटा इसमें ऐड कर सकते हैं या फिर आप कुट्टू का आटा इसमें ऐड कर सकते हैं। तो जो भी आटा हम व्रत में खाते हैं वो आप यहाँ पे दो या फिर तीन चम्मच ऐड कर सकते हैं बाइंडिंग के लिए, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो आप इसमें बाइंडिंग के लिए कुछ ऐड ज़रूर करिएगा, नहीं तो आपका नाश्ता फिर अच्छा नहीं बनेगा। फ्रेंड्स, आप इसे बिना व्रत के भी बना सकते हैं। तो अगर आप बिना व्रत के बना रहे हैं तो आप यहाँ पे गेहूँ का आटा या फिर चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए इसको हम थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और पानी डाला है और सिंघाड़े का आटा डाला है तो नमक भी थोड़ा सा कम हुआ है तो हम यहाँ पे थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे और इसे हम मिक्स कर देते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर और इससे थोड़ा सा ये स्पाइसी और ज़्यादा बनेगा। फ्रेंड्स, हमारा ये नाश्ता जो है मिनटों में रेडी हो जाता है और जब आप इसे खाएंगे तो खाते रह जाएंगे, बहुत ही हेल्दी है। तो देखिए अब ये इस तरह से रेडी हो गया है बैटर। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक के रख देते हैं, करीब दो से तीन मिनट के लिए, जिससे थोड़ा सा फूल जाएगा और नाश्ता हमारा बहुत ही फ्लफ़ी बनेगा। तो देखिए अब दो से तीन मिनट हो भी चुके हैं, अब इसको चेक करते हैं। देखिए इसका टेक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा हुआ है, तो बस ऐसे ही होनी चाहिए इसकी कंसिस्टेंसी। तो अब चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक पैन गैस पे रख दिया है और इसे आज हम पैन में बनाएंगे और हम इसमें डाल देंगे बहुत थोड़ा सा ऑयल या फिर घी, जो भी आप व्रत में खाते हैं। तो बहुत थोड़ा सा ऐड करना है, करीब वन फोर्थ टी स्पून। और अब हम यहाँ पे इसमें अपना बैटर डाल देंगे करीब एक बड़ा चम्मच। और बैटर को अच्छे से राउंड शेप में हम फैला देते हैं और ये थोड़ा सा मोटा ही रखना है। यहाँ पे आप इसे पतला ना करें, वरना ये फिर आप पलट नहीं पाएंगे और ये पैन में चिपक जाएगा। तो इस तरह से हम इसे थोड़ा सा मोटा ही फैलाएंगे और अब हम इसे ढक देते हैं। इनके किनारों को हम अच्छे से ठीक कर देंगे और इसे अब हम ढक देते हैं। ढक के हम इसे करीब दो मिनट के लिए पका लेते हैं। और देखिए दो मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। जब इसकी ऊपर की लेयर थोड़ी सी ड्राई हो जाएगी तब हम इसे पलट देते हैं इस तरह से, देखिए ऐसे। तो अब हम यहाँ पे ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे, अब हम इसे ऐसे ही सेक लेते हैं। तो इसमें ऑयल या फिर घी बहुत ही कम लगता है, बहुत ही हेल्दी नाश्ता है फ्रेंड्स। तो देखिए दोनों इस तरह से हमारे बन गए हैं। आप इन्हें पैन केक बोल सकते हैं, नहीं तो आप इन्हें पराठा बोल सकते हैं। और इसे हम एक दही की डिप के साथ सर्व करेंगे और इसे आप इंजॉय कीजिए व्रत में। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye bye.